तो अभी तक हमने क्या क्या कर लिया सर? अभी तक हमने जो टॉपिक्स लिखे थे उसके अंदर मैं फिर टिक मार्क कर देता हूँ। ये टॉपिक खत्म कर चुके हैं और ये टॉपिक भी खत्म कर चुके हैं। अब आ जाएंगे हम किस पे, नेक्स्ट प्रमोटर, ठीक है ना, किस पे आ जाएंगे, प्रमोटर वाले पॉइंट पे। यहां तक किसी को कोई दिक्कत है तो बताइए, है किसी को कोई दिक्कत यहां तक? पॉइंट नंबर 3, ये छोटा सा टॉपिक है, share issue to promoter. सबसे पहले आपको समझना होगा who is promoter और क्या काम है प्रमोटर का। आप सेकंड सेमेस्टर में हो तो एक प्रमोटर पूरा चैप्टर है आपके कंपनी लॉ में कि प्रमोटर कौन होता है, प्रमोटर के क्या काम है, प्रमोटर के क्या खूबियां हैं, तो पूरी चीजें प्रमोटर के लीगल क्या क्या एस्पेक्ट है वो कंपनी लॉ के अंदर पूरा सीखते हो, ठीक है ना। आपके लिए बहुत अच्छी बात है कि जो चीज़ आप अकाउंट्स में प्रैक्टिकल सीख रहे हो और लॉ में वही चीज़ आप क्या पढ़ोगे, बिल्कुल थियोरेटिकल, ठीक है ना। तो प्रमोटर कौन होता है? जैसे मान लो कि मैंने एक कंपनी क्रिएट करा, that is Shiksha Dham private limited, ठीक है, एक मैंने ये कंपनी बनाया। अब इस कंपनी को जब मैंने बनाया तो बनाने वाला कौन है? मैं हूं। जो बनाने वाला मैं हूं, तो बनाने से पहले सबसे पहले अभी बना नहीं है, मान लेते हैं कि एक पल के लिए ये कंपनी अभी हटा देते हैं, है नहीं, यानी मेरे माइंड में ना एक ख्याल आया, मेरे माइंड के अंदर एक ख्याल आया कि भाई एक काम किया जाए कि हम ऑनलाइन कोचिंग दे बच्चों को और बहुत ही ऐसे प्राइस पे दें ताकि बच्चे अफोर्डेबल हो और अच्छे से पढ़ भी पाए। मेरे दिमाग में क्वेश्चन मार्क हुआ। तो इसको पहुंचाने के लिए अगर मैं ऑफलाइन को अफोर्डेबल बनाऊंगा तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वहां पर रेंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो एक ही चीज़ दिमाग में आया कि यार हम जो है इसे ऑनलाइन करें तो पढ़ लेंगे बच्चे, क्योंकि जो कॉलेज वाले बच्चे हैं इतने तो सिंसियर होते ही हैं कि पेपर आएगा तो उसे पढ़ने हैं, वो तो तीसरी चौथी वाले बच्चे होंगे जो इतने सिंसियर नहीं होंगे। तो मैं ऑनलाइन बिजनेस के लिए सोच रहा हूँ मैं कि मैं ऑनलाइन क्लासेस प्रोवाइड करूँगा। अब ऑनलाइन क्लासेस जब मैं प्रोवाइड करूँगा तो सबसे पहली कंडीशन है गवर्नमेंट की कि जब कभी भी आप ऑनलाइन क्लासेस देते हो तो ऐसे सिचुएशन में आपके ऊपर एक कंप्लाइंसेस आ जाता है, और कंप्लाइंसेस ये आता है कि आपको अपने कंपनी को रजिस्ट्रेशन करा लेना चाहिए।
सर आपके कंपनी को क्या करा लेना चाहिए, रजिस्ट्रेशन, जीएसटी नंबर, सारी चीज़ें, रूल एंड रेगुलेशन, क्योंकि सारा पैसा तो अकाउंट में आएगा और अकाउंट में ज़्यादा ट्रांजैक्शन, अगर 20 लाख से ऊपर ट्रांजैक्शन करते हो तो वो अकाउंट बंद भी हो जाता है आपका, मतलब कि सीज हो जाता है। बहुत सारे क्वेरी पूछे जाते हैं कि इतना पैसा कहाँ से आ रहा है, कैसे जा रहा है। 20 लाख रुपए से अगर ऊपर पूरे साल का ट्रांजैक्शन, एक दिन का नहीं पूरे साल का, तो उस सिचुएशन में बड़े सारे सवालों के जवाब देने पड़ सकते हैं। अब भाई जब रजिस्ट्रेशन की बात आई कि मैं रजिस्ट्रेशन कराऊंगा, तो मेरे माइंड में मैंने लोगों से सलाह लिया कि भाई मैं क्या बनाऊं इसको, किस हिसाब से रजिस्ट्रेशन कराऊं। तो बहुत सारे ऑप्शन थे, sol यानी इंडिविजुअल, पार्टनरशिप कर लो, पार्टनरशिप फर्म, सर आप एक काम करो इसको कंपनी बना लो, या सर आप एक काम करो इसको और कुछ बना लो, ऐसे ऐसे बड़े सारे ऑप्शन दिए गए। तो सोल प्रोप्राइटर, अगर मैं अकेले करता तो यहाँ पे मेरा नाम जो पड़ता वो बनता प्रोप्राइटर, मैं ही चला रहा हूँ। अगर मैं यहाँ पे काम करता, ये खोलता, तो मेरा नाम पड़ता पार्टनर। लेकिन जब मैं कंपनी चला रहा हूं तो कंपनी में प्राइवेट लिमिटेड में एक 1% कंपनी का भी कॉन्सेप्ट होता है, जब एक ही व्यक्ति मिलकर सारी कंपनी को बना सकता है। जरूरी नहीं है कि दो व्यक्ति चाहिए। प्राइवेट लिमिटेड के अंदर 1% कंपनी में एक व्यक्ति की जरूरत होती है और प्राइवेट लिमिटेड नॉर्मल के लिए मिनिमम 2 और मैक्सिमम आपके वहां पे 200 हो चुके हैं। और अगर हम लिमिटेड कंपनी की बात करें तो मिनिमम 7 और मैक्सिमम नो लिमिट है। तो मैंने सोचा यार मैं कंपनी ही बना लेता हूं। तो जब मैं कंपनी बनाने गया तो कंपनी बनाने पे मैं मालिक हूं, तो मेरा नाम क्या पर हो जाएगा यहाँ पे, प्रमोटर। ठीक है, प्रमोटर। तो जो कंपनी आपका बिजनेस का स्टेटस है उसके हिसाब से मालिक का भी एडवांस मॉडर्न नाम रख दिया गया। अगर मैं अकेले बिजनेस कर रहा हूँ, कोई रजिस्टर नहीं, तो प्रोपराइटर। अगर मैं पार्टनरशिप में काम कर रहा हूँ तो मेरा नाम मालिक का क्या बोलेंगे, ये तो पार्टनर है। अगर मैं कंपनी का मैंने स्टार्ट किया है तो मेरा नाम क्या पड़ जाएगा, प्रमोटर। जब प्रमोटर होता है, जब जैसे ही कंपनी आता है तो उस सिचुएशन में मैं इस कंपनी, जो कि मैं कंपनी सोच रहा हूं, उस कंपनी को मेरे को स्टार्ट करने के लिए मैंने let's example मैंने एक सीए से गाइडेंस लिया कि भैया क्या क्या करना चाहिए, चार्टेड अकाउंटेंट आप बताओ कि क्या क्या करना चाहिए, कैसे कैसे करना चाहिए। उन्होंने कहा कि आपको हम गाइड तभी करेंगे, पहले हमारी कंसल्टेंसी फीस होती है, पहले आप दो मुझे वो, क्योंकि फ्री में तो हम गाइड नहीं करेंगे। अगर आप डॉक्टर के पास जाओ और बोलो सर बीमारी है, बस पर्ची लिख दो, मैं बाहर से दवाई ले लूँगा, तो जब वो पर्ची लिख के देगा तो एक तरीके से आपको बता रहा है कि इस बीमारी में ये दवाई खानी है, तो क्या आप उसे पैसे नहीं दोगे? आप दवाई वो दे या ना दे, पैसे तो आपको उसको डॉक्टर की फीस देनी पड़ेगी। ऐसे ही चार्टेड अकाउंटेंट का सर्विस का काम होता है। इसने बोला मैं पैसे लूंगा, मैंने ठीक है भाई पैसे ले ले, कितना पैसा लेगा? उसने बोला मैं 5,000 रुपये लूंगा कंसल्टेंसी का। मैंने बोला ओके ठीक है, मैं तुझे 5,000 रुपये दे देता हूँ, आप ये बताओ क्या करना होगा। उसने बोला कि अपने सारे के सारे डॉक्यूमेंट तैयार करो। डॉक्यूमेंट में 2 डॉक्यूमेंट मेनली बनाओ, MOA बना लो आप, Memorandum of association and AOA बना लो आप sir, article of association. Memorandum of association में 5-6 क्लाउजेस होते हैं, वो सारे फुलफिल कर लो और उसके हिसाब से आप आगे बढ़ सकते हो। तो मैंने ये सारे काम करवाए। सारे काम करवाने के बाद फिर मैं ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट लेके मैं चला गया किसके पास, रजिस्ट्रार्ड ऑफ कंपनी के पास, that is ROC। ROC ने मेरे ये सारी चीज़ों को देख के अप्रूव्ड किया और अप्रूव्ड करने के बाद जैसे ही अप्रूव्ड किया तो मेरी कंपनी का नाम मान लेते हैं SKD limited या प्राइवेट लिमिटेड मैंने नाम रख लिया, SKD limited या प्राइवेट लिमिटेड नाम रख लिया। अब ये जो स्टार्ट हुई थी बातचीत, ये let's suppose कि ये बातचीत मैंने स्टार्ट किया था 10/10/2023 में, लेकिन ये कंपनी बनने में, डॉक्यूमेंट तैयार करने में आज की डेट हो गई मान लेते हैं कि 20/2/2024 हो गए। तो आप देखो मेरे दिमाग में आइडिया 10/10 से चल रहा था और 10/10 से लेके 20/2/2024 तक मैंने अनेकों खर्चे कर दिए, लेकिन कंपनी किस दिन बना हमारा? तो कंपनी बनने से पहले, कंपनी जब बन जाती है ना तो उसको लिए एक अकाउंटिंग वर्ड यूज किया जाता है, लॉ का वर्ड यूज किया जाता है, इनकॉर्पोरेशन। क्या वर्ड यूज किया जाएगा? कंपनी बन गई तो मैं बोलूंगा मेरी कंपनी इनकॉर्पोरेट हो गई, ठीक है ना। तो कंपनी इनकॉर्पोरेशन की डेट क्या है यहां? 20/2। लेकिन इसके बाद भी गवर्नमेंट सारी चीजें चेक करेगा, कंपनी बन गई, अपने बोर्ड लगाया नहीं लगाया, तो उसके बाद गवर्नमेंट एक सर्टिफिकेट दे देता है कुछ दिनों के बाद, जिसे बोलते हैं कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस, COI बोल दो, COB बोल दो, ठीक है ना। तो कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस मिल जाता है। लेकिन फिलहाल आप मुझे ये बता सकते हैं ना कि सर आपका कंपनी तो 20/2 को तैयार हो गया था, यानी आपका बिजनेस इनकॉर्पोरेट हो गया था 20/2 को, लेकिन मैंने स्टार्ट कब किया? 10। तो लेकिन इस जब कंपनी स्टार्ट हुआ उससे पहले भी मैंने बहुत सारे खर्चे कर दिए थे। तो ये जो खर्चे हैं इस खर्चे को बोलते हैं प्री, यानी प्री का मतलब पहले, इनकॉर्पोरेशन यानी इनकॉर्पोरेशन से पहले के खर्चे, जो किसने किए सर? जो किए प्रमोटर ने। अब जैसे ही कंपनी बना तो इसके आगे एक दीवार आ जाती है, कंपनी अलग हो गई और मालिक, कंपनी अपनी मर्जी से इसमें से पैसे नहीं निकाल सकता, कंपनी कुछ भी नहीं कर सकता, भले ही इसका प्रमोटर है, तो लॉ के हिसाब से ये दोनों सेपरेट आपस में हो जाते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में इसने जितने भी पैसे लगाए यहाँ पे, यहाँ से MOA बनाने में, मान लेते हैं let suppose के 50,000 रुपए खर्च हुआ, अब इसे कंपनी से लेने पड़ेंगे, और कंपनी से क्या बोल के लेगा ये, क्योंकि कंपनी अलग हो गया और ऑनर अलग हो गया, तो कंपनी से क्या बोल के लेगा कि भैया मेरे 50,000 रुपए प्री इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस है जो कि आप मुझे दीजिए, ठीक है ना। तो प्री इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस का मतलब समझ में आया, प्रमोटर जो खर्चा मांगता है इससे कौन से खर्चे मांगता है, प्री इनको, इसको प्रीलिमिनरी एक्सपेंस भी बोला जाता है कई बार, प्रीलिमिनरी एक्सपेंस छोटे मोटे खर्चे होते हैं उसको वो भी बोला जाता है। हालांकि प्री इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस कौन मांग रहा है सर? प्रमोटर मांग रहा है। अब कंपनी बोलता है कि भैया मैं तेरे को पैसा नहीं दूंगा, मेरे को तेरे को क्या दे दूंगा, शेयर्स दे दूंगा, डिबेंचर दे दूंगा, प्रेफरेंस शेयर दे दूंगा, जो मर्जी दे, अभी फिलहाल शेयर दे देगा। तो अब कंपनी ने शेयर इशू कर दिए, किसको दे दिए शेयर सर? और क्या अब प्रमोटर से पैसे लेगा क्या ये? नहीं, तो ये भी किस में पार्ट में कवर हो जाता है? अदर देन कैश में। तो जब कभी भी शेयर प्रमोटर को दिया जाता है तो किस बात के लिए जाता है? प्री इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस के लिए उसको शेयर्स दिया जाता है। तो एक तरीके से कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचूं तो कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से मेरी लाइबिलिटी कौन है? प्रमोटर है। और कंपनी के लिए खर्चा क्या है? Pre incorporation expense. तो जनरल एंट्री क्या होना चाहिए? Pre incorporation expense account debit to promoter. और फिर क्या होना चाहिए? प्रमोटर को खत्म करो, promoter debit to equity share capital. Journal entry आपको समझ में आया क्या? तो अगर मैं इसके जनरल एंट्री की बात करूं, अगले पेज पे आ जाते हैं sir, share issue to promoter, share issue to promoter. चलिए सर आ जाइए। मैंने कहा pre incorporation expense rupees 10,000 and issue share to promoter, क्योंकि प्री इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस सिर्फ एक ही व्यक्ति कर सकता है, अगर नाम भी ना दे तो आपको पता होना चाहिए कौन कर सकता है, प्रमोटर, क्योंकि वही ये सारी चीजें जानता है। सर जनरल एंट्री पहले करेंगे हम प्री इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस अकाउंट और टू प्रमोटर। यहां वेंडर वर्ड इस्तेमाल नहीं करना, यहां प्रमोटर वर्ड इस्तेमाल करना। सर कितने रुपए हैं? बीइंग प्री इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस या share issue in consideration to promoter, in consideration, मैं थोड़ा शॉर्ट में लिख देता हूं, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, यानी हमने शेयर इशू करा है प्रिलिमिनरी एक्सपेंस के खर्चे के बदले, और आगे वर्ड जोड़ सकते हो टू प्रमोटर। ठीक है, अगली एंट्री क्या होगी हमारी?
Promoter to equity share capital, that is next entry. Sir क्या करोगे यहाँ पे? सेम 10,000, ठीक है। एक और सवाल, बस मैंने यहाँ पे प्रीमियम वाला एक करके दिखाना है। Share issue to promoter at 10% premium, हमने शेयर इशू कर दिया प्रमोटर को 10% प्रीमियम, और मैं यहाँ पे कर देता हूँ 1,10,000, बस ये चेंजेस किए। Now again अगर प्रीमियम पे है तो हमें क्या निकालना पड़ेगा? नंबर। अगर पहले से नंबर दे रखा है तो नंबर निकालने की कोई आवश्यकता नहीं थी, तो एंट्री तो यही रहेगा सेम, बस यहाँ पे प्रीलिमिनरी एक्सपेंस वाला क्या हो जाएगा 1,10,000, ये वाली एंट्री बदल जाएगी और हमें नंबर निकालना पड़ेगा। नंबर कैसे निकालेंगे सर? 1,10,000 डिवाइडेड बाय 11, 10 रुपये का शेयर है तो कितने आ गए 10,000, तो यहाँ क्या आ जाएगा 1,10,000, यहाँ क्या आ जाएगा सर 10,000 इंटू में 10, कितने हो गए 1 लाख, और 2 आ जाएगा हमारा सिक्योरिटी प्रीमियम 10,000, बस that's it. इससे ज़्यादा कुछ नहीं आता इसके अंदर जो आपसे उल्ट सलट सवाल पूछे। और मजे की बात है, प्रमोटर चलो लॉ में इसका अगला कॉन्सेप्ट जो पढ़ेंगे ना अंडरराइटर, अंडरराइटर के नाम से तो एक पूरा चैप्टर ही है आपके सिलेबस के अंदर, पूरा चैप्टर है जो कि पूरा चैप्टर पढ़ेंगे हम अंडरराइटर का, आपके यूनिट 1 का ही पार्ट है वो भी। तो यहाँ तक क्लियर है आपको? तो अगर हम स्टार्टिंग में फिर से जाएं तो स्टार्टिंग में देखते हैं, चलते हैं चलते हैं सर, इससे भी आगे चलते हैं। हमने ये टॉपिक भी ख़त्म कर लिया, ठीक है, हमने ये टॉपिक भी ख़त्म कर लिया। अभी सिर्फ 1 घंटा हुआ और 1 घंटे में हमने लगभग लगभग 95% टॉपिक ख़त्म कर लिया। किसी को यहाँ तक डाउट है तो बताइए, यहाँ तक डाउट है तो बताइए।